19 देज में रितिक रोशन टाइगर श्रॉफ स्टार फिल्म वार हुई 300 क्रॉर क्लब में एंटर इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर तोड़े हैं कई बड़े रिकॉर्ड्स और इस कलेक्शन के साथ ये फिल्म बन गई है 2019 की सबसे सक्सेस्फुल फिल्म प्रितिक रोशन टाइगर श्रॉफ स्टार और वार के बाद अब तक प्रयांका चोप्रा फरहान अक्तर स्टार फिल्म दिसकाई इस पिंक और सैफ अली खान की फिल्म लाल कप्तान रिलीज हो चुकी है लेकिन ये दोनों ही फिल्म वार से टकर नहीं ले पा रही और इसका फायदा इस फिल्म को जबरतस तरह से हुआ है Trade Sources का कहना है कि इस फिल्म को अब तक जिस तरह का response मिला है दिवाली वीकेंद पर भी लोग इस फिल्म को देखने जा सकते हैं ऐसे में दिवाली पर रिलीज हो रही फिल्म में Made in China, सांट की आख और हाउस होल 4 को ये फिल्म टकर दे सकती है टेट पंडिट्स का कहना है कि अश्राज फिल्म्स इस फिल्म की सकसेस के बाद इस फिल्म का सीकुल बना सकते हैं और वो इस फिल्म को Mission Impossible के तरज पर एक फ्रैंचाइज बनाना चाहते हैं जिसमें Tom Cruise की तरहां रितिक रोशन होंगे हर फिल्म का हिस्सा और बाकी स्टार्स फिल्म में बदलते रहेंगे वेल रितिक रोशन के लिए ये साल रहा है काफी धमाकेदार आखिर सूपर 30 की सकसेस के बाद ये उनकी दूसरी बड़ी हिट फिल्म है